तो आज हम लोग करेंगे UPPCS RO ARO, ठीक है, सामान्य हिंदी फुल टेस्ट है, ठीक है। इसमें साठ क्वेश्चन शामिल हैं जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साठ में अगर आपके पचपन क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आप क्या है कि RO ARO में क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। सो वीडियो को फुल वॉच करिएगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि वर्तनी की दृष्टि से निम्नलिखित में कौन सा शब्द शुद्ध है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, अहान, ठीक है। अहान शब्द क्या है, शुद्ध है। स्वावलंब अशुद्ध शब्द है, जबकि शुद्ध वर्तनी होगी क्या कि स्वावलंबी। और निरावलंब का शुद्ध शब्द है निरालंब होगा, जिसका अर्थ होता है बिना आश्रय या सहारे का, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, साठ क्वेश्चन है, इसमें से कितने क्वेश्चन आपको सही हो रहे हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। देखिए अभी बयालीस दिन से ज़्यादा है, ठीक, टारगेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि वर्तनी की दृष्टि से निम्नलिखित में कौन सा शब्द अशुद्ध है। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, परिशिष्ट। ओके, परिशिष्ट यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, देखिए सामुद्रिक। Okay, option D correct answer है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए वाक्य सही वाक्य भेद का विकल्प हो। वह संतुष्ट थे इसलिए उसने कभी शिकायत नहीं की। कौन सा वाक्य है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, संयुक्त वाक्य। देखिए वे संतुष्ट थे इसलिए उसने कभी शिकायत नहीं की। वाक्य संयुक्त वाक्य का उदाहरण है क्योंकि इसमें दो प्रधान उपवाक्य हैं, दोनों उपवाक्य संयोजक अव्यय इसलिए ये जुड़े हुए हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द। तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी, कवयित्री राइट ऑप्शन होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य कौन सा है? देखिए बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, भारत की राजभाषा हिंदी है। ये वाक्य क्या है, शुद्ध है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, अकस्मात शब्द के लिए इनमें से उपयुक्त पर्यायवाची शब्द कौन सा है?
तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए अचानक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन के यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का विकल्प नहीं है। देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा, सो वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी फाका, फाका राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिहाज से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से कौन सा शब्द अंबर शब्द का अर्थ नहीं है? देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी अध्याय, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, अंबर का अर्थ होता है अध्याय नहीं है। शेष शब्द अंबर के पर्याय हैं। अंबर के पर्याय कौन से हैं? आकाश, गगन, फलक, नभ, वस्त्र, कपास। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द अग्नि का पर्यायवाची नहीं है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी अमीय। अमीय के पर्यायवाची क्या है? अमृत, सुधा, अमीय, पीयूष, सोम, जीवनोदक। अग्नि के पर्यायवाची आग, ज्वाला, दहन, वैश्वानर, वायु सखा, हुताशन, अनल, पावक और किशानु। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तिमिर का पर्यायवाची है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी अंधकार, यहाँ पे राइट ऑप्शन है। तिमिर के अन्य पर्यायवाची शब्द है तम, तमिस्रा, अंधेरा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वायु का पर्यायवाची है? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी अनिल, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा। इसके अलावा समीर, हवा, वात, मारुत, पवन, बयार, पवमान, ठीक है, ये भी हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, इनमें से कौन सा शब्द आग का पर्यायवाची है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी अनल। ठीक है, आग के पर्यायवाची शब्द अनल, अग्नि, पावक, दहन, धूमकेतु, कृषाणु, व्योम, ज्वाला। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से आकाश का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी अवनी, ये आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठीक है, और ये तीनों ऑप्शन यहाँ पे सही हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, पीयूष का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो प्यारे बच्चों इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी अमृत, यहाँ पे राइट ऑप्शन है। ठीक है, पीयूष के पर्यायवाची शब्द में आपके सुधा, अमीय, सोम, अमृत आदि हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन है, राम बहुत बहादुर है, इस वाक्य में कौन सा शब्द विशेष है? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी यानी राम। देखिए वाक्य राम बहुत बहादुर है में राम शब्द विशेष है, बहुत शब्द प्रविशेषण है तथा बहादुर शब्द विशेषण है। विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताएं उसे विशेष कहते हैं। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए उसे विशेषण कहते हैं। विशेषण शब्द की विशेषता बताने वाले शब्द को प्रविशेषण कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, जिन संज्ञाओं की विशेषता बताई जाती है उन्हें क्या कहते हैं? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी विशेष। चलिए अगला क्वेश्चन है, वह श्रेष्ठ उपासक है, वाक्य में प्रयुक्त विशेष कौन सा है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी उपासक, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, वह श्रेष्ठ उपासक में उपासक विशेष शब्द है तथा श्रेष्ठ शब्द क्या है? विशेषण है। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं, निम्नलिखित में विशेषण शब्द। तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी लाल शब्द क्या विशेषण है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 करते हैं, निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी निपट। देखिए निपट शब्द विशेषण है, ये गुणवाचक विशेषण का भेद है। किसी वाक्य में संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण, दोष, रूप, रंग आदि को बोध कराने वाले शब्द को गुणवाचक विशेषण कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में गुणवाचक विशेषण ज्ञात कीजिए। हमारे विद्यालय के पास आम का एक विशाल वृक्ष है। तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी विशाल। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, सफेद कमीज में कौन सा विशेषण है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी गुणवाचक विशेषण होगा। ठीक है, क्योंकि इसमें गुण, दोष और रंग, आकार इस चीज के बारे में बताया गया तो ये गुणवाचक विशेषण होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 24, किसी संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहलाते हैं? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी विशेषण। किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 25, विशेषण का लिंग किसके अनुसार होता है? देखिए आपके आरओ एग्जाम में पूछा गया है, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी विशेष के अनुसार। ठीक है, जैसे राजू एक अच्छा लड़का है, सीता एक अच्छी लड़की है, ये एक एग्जाम्पल है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विशेषण मूलतः कितने प्रकार के होते हैं?
तो बच्चे यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन यानी चार प्रकार के, ठीक है। विशेषण के प्रकार हैं गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से अपील शब्द क्या है? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी विदेशज, ठीक है। अपील शब्द विदेशज है, ये अंग्रेजी भाषा का एक शब्द है जिसमें कोर्ट, मजिस्ट्रेट, जज, पेपर, स्कूल, वोट, पेंशन, माचिस आदि शामिल है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अलमारी किस भाषा का शब्द है? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी पुर्तगाली। देखिए अलमारी पुर्तगाली भाषा का शब्द है। तंबाकू, बाल्टी, साबुन, कमीज, आलू, अंग्रेजी, पादरी, कप्तान, तिजोरी आदि शब्द पुर्तगाली भाषा के शब्द हैं। अरबी भाषा के शब्द है किताब, गरीब, फकीर, मीनार, अदालत, कलम, ऐनक, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अदरक का तद्भव क्या है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी अदरक, ठीक है। अदरक का अदरक होगा, अग्नि का तद्भव आग, रात्रि का तद्भव रात, ज्येष्ठ का तद्भव जेठ, क्षार का खार, अच्छी का आंख तद्भव होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से अंग रखा शब्द क्या है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी तद्भव शब्द होगा, ठीक है। किसको मालूम था इसका आंसर? कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके फटाफट इसका जवाब देना, ठीक है बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी अग्नि। अग्नि क्या है? तत्सम शब्द है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द एकल का तद्भव शब्द है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी अकेला। ऑप्शन सी एकल का तद्भव शब्द अकेला है। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस, अज्ञान शब्द का तद्भव रूप कौन सा होगा? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी अजान होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस, इनमें से कौन सा तत्सम शब्द है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी अंक क्या है, तत्सम शब्द होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, अनाड़ी का तत्सम रूप कौन सा है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन है यानी अनार्य। ये दिए गए जो विकल्प हैं इसमें अनाड़ी का तत्सम रूप अनिवार्य होगा, ठीक है। शेष सभी विकल्प असंगत हैं। अट्ठालिका और अन्यत्र के तद्भव रूप क्रमशः अटारी और अनंत होंगे, ये ध्यान देना। चलिए अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुर्तगाली भाषा से लिया गया है?
तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन है यानी आलू। आलू पुर्तगाली भाषा का शब्द है, अंग्रेज में फ्रेंच भाषा का शब्द है एवं कैंची व कुली तुर्की भाषा के शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, खास सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपभोग के लिए दी जाती है के लिए एक शब्द, यानी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ठीक है। तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी पथे, ठीक है। खास सामग्री जो यात्रा के समय उपभोग हो उसे पाथे कहेंगे, जिसका कोई और ठौर ठिकाना ना हो खनाप दोष कहलाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बिना स्वार्थ के कार्य करने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन निस्वार्थी। साथ में सहायता करने वाला सहायक कहलाएगा, भला चाहने वाला हितैषी कहलाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो के लिए एक शब्द कौन सा है? तो बच्चों राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी कानीन। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, जिसके आने की तिथि ना हो वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द है। तो प्यारे बच्चे इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी अतिथि। साथ में जिसे अपने स्थान से हटा दिया गया हो उसे कहेंगे विस्थापित, जो पहले जन्मा हो उसके लिए अग्रज, जिसे अपने पद से हटा दिया गया हो उसे कहेंगे पदच्युत, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंडे से जन्म दे लेने वाला वाक्यांश के लिए शब्द क्या होगा? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी अंडज, यहाँ पे राइट ऑप्शन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जिसने वचन द्वारा व्यक्त नहीं किया जा सके वाक्यांश के लिए उचित शब्द क्या होगा? ठीक है, जिसे वचन द्वारा व्यक्त नहीं किया जा सकता, इसके लिए एक शब्द, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी अनिर्वचनीय। चलिए अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए उचित शब्द दिए गए विकल्पों में से चुनिए जो सबके आगे रहता हो। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी अग्रणी, ठीक है। आगे आने वाला अग्रिम कहलाएगा, जिसकी गिनती हो वो अग्रगण कहलाएगा। यहाँ पे अग्रिम अग्रणी राइट ऑप्शन है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जो देखने योग्य ना हो वाक्यांश के लिए उचित शब्द बताइए। तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी आदर्शनीय। चौवालीस का यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है।
चलिए क्वेश्चन नंबर 45, जिसका जन्म बाद में हुआ हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन है ऑप्शन यानी अनुज, यहाँ पे देखिए राइट ऑप्शन होगा, ठीक है। साथ में जो पहले जन्मा हो अग्रज कहेंगे, बड़ी बहन को अग्रजा कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, नीचे दिए शब्द के लिए उचित वाक्यांश दिए गए हैं, विकल्पों में से चुनिए। अनन्य मनस्क, तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन यानी जिसका मन किसी दूसरी ओर लगा हो। 46 का यहाँ पे ऑप्शन एक देखिए करेक्ट आंसर है। साथ में आप बताइए कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? तो प्यारे बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, देश में सर्वस्व शांति होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, इनमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, मैंने पुस्तक पढ़ी, ये वाक्य क्या शुद्ध है। अगला प्रश्न है, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, दही खट्टा सभी को मालूम है। चलिए अगला क्वेश्चन है, लिंग की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य। तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, आपकी चरित्र अच्छी है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन है, सभ्य व्यक्ति किसी का अपमान नहीं करते हैं, उपयुक्त वाक्य में रेखांकित शब्द के लिए विलोम शब्द का चयन कीजिए। तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, असभ्य विलोम शब्द होगा, सभ्य का उल्टा असभ्य। चलिए अगला क्वेश्चन है, विलोम शब्दों का निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, अग्नि आग, ठीक है, ये विलोम नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिए गए शब्द का विलोम शब्द ज्ञात कीजिए। ऊर्ध्वगामी, ऊर्ध्वगामी का विलोम कौन क्या होगा? ऑप्शन ए अधोगामी, यहाँ पे राइट ऑप्शन है, ठीक है। ऊर्ध्वगामी का विलोम शब्द अधोगामी है और विमुख का विलोम शब्द सम्मुख होगा, उदयाचल का विलोम शब्द अस्ताचल होगा, अधम का विलोम शब्द उत्तम होगा, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो विलोम शब्द का सबसे अच्छा विकल्प है। तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी शांत। अन्य शब्दों के विपरीतार्थक शब्द जो है क्रोधित, शांत, अधिक, न्यून, अक्सर, कभी-कभी।
चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द स्याह का विलोम है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी सफ़ेद। देखिए स्याह का विलोम सफ़ेद होता है। अन्य विवरण अगर हम बाप के बारे में बताएं तो अप्रकट का विलोम प्रकट, परोक्ष का विलोम प्रत्यक्ष, डूबना का विलोम तैरना होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द अतिवृष्टि का विलोम है? तो प्यारे बच्चों राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी अनावृष्टि, यहाँ पे राइट ऑप्शन है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा शब्द हिंसा का विलोम है? चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें दीजिए। क्वेश्चन नंबर 57, इनमें से कौन सा शब्द हिंसा का विलोम है? ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आरोह का विलोम है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी निर्मोह। 58 का, सॉरी 58 का ऑप्शन बी अवरोह होगा, ठीक है, आरोह है इसलिए इसका विलोम अवरोह होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अल्प का विलोम शब्द क्या है? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी अति, यहाँ पे राइट ऑप्शन है। लास्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द आसक्त का विलोम है? तो बच्चों यहाँ पे ऑप्शन है अनासक्त होगा, जबकि अधम का विलोम उत्तम, निरुत्साह का विलोम उत्साह, निमग्न का विलोम अमग्न या अग्निमग्न, ठीक है। तो यहाँ पे आपके 60 क्वेश्चन थे, ठीक है, इसमें से आपके कितने क्वेश्चन हैं, ठीक है। अगर 50 प्लस है आपके तो ये मान लीजिए आपकी तैयारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छी, ठीक है। 42 दिन से ज़्यादा हैं अभी, तैयारी कर लीजिए, ठीक है, काफ़ी टाइम है। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू, धन्यवाद।